Hello and welcome again my friends and student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं metabolism of amino acids. Amino acid के metabolism के बारे में बात करेंगे। अब सबसे पहले हम इस वर्ड को समझते हैं कि metabolism क्या होता है। Metabolism जिसके अंतर्गत कुछ पदार्थों का टूटना और कुछ पदार्थों का बनना शामिल होता है। जैसे यहाँ पर metabolism of एमिनो एसिड है, तो यानी एमिनो एसिड का ब्रेकडाउन होना, जिसको हम catabolism कहते हैं, और जो दूसरी प्रक्रिया है उसको हम कहते हैं एनाबॉलिज्म, जिसके अंतर्गत अमीनो एसिड आपस में मिलकर कुछ पदार्थ बनाते हैं जिसको हम एनाबॉलिज्म कहते हैं। तो एमिनो एसिड का catabolism कैसे होता है और इनका एनाबॉलिज्म कैसे होता है या इन एनाबॉलिज्म के फलस्वरूप क्या पदार्थ बनता है, इसके बारे में जानेंगे। अब सबसे पहले ये बात है कि अमीनो एसिड होता क्या है। तो अमीनो एसिड यहाँ एक स्ट्रक्चर दिखाई गई है, ये एक अमीनो एसिड है। यहाँ पर ये कोई पर्टिकुलर अमीनो एसिड नहीं है। हम जानते हैं कि 20 अमीनो एसिड यानी 20 अमीनो एसिड हमारे शरीर में पाए जाते हैं, जिनमें कुछ नॉन इसेंशियल होते हैं और कुछ इसेंशियल होते हैं। लेकिन इनकी जो बेसिक संरचना होती है वो यहाँ पर आपको दिखाई गई है, जिसमें एक कार्बोक्सिल ग्रुप होता है और दूसरा जो ग्रुप होता है उसको हम अमीनो ग्रुप कहते हैं। इसके अलावा इसकी संरचना में एक साइड चेन पाई जाती है जिसको हम आर से दर्शा रहे हैं, आर से जिसको रिप्रेजेंट करते हैं। इस आर की जगह पर अगर कोई दू, दूसरा सब्सटेंस जुड़ता है, जैसे कि अगर हाइड्रोजन जुड़ता है तो यह है ग्लाइसिन अमाइनो एसिड के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, यानी ग्लाइसिन की स्ट्रक्चर को बताता है। ऐसे ही अगर मेथेन जुड़ता है, इसके अलावा और दूसरे पदार्थ, दूसरे जो मॉलिक्यूल्स हैं, जैसे कि एल्कोहलिक ग्रुप हो सकता है, सल्फर युक्त कोई ग्रुप हो सकता है, तो उसके आधार पर अमीनो एसिड अलग-अलग प्रकार के हो जाते हैं। तो अमीनो एसिड वास्तव में इस प्रकार की दो संरचना तो बना रहे हैं, लेकिन अमीनो एसिड जब आपस में जुड़ते हैं, जैसे कि एक अमीनो एसिड ये है, कोई सी हो सकता है, दूसरा ये अमीनो एसिड है, इसी प्रकार तीसरा अमीनो एसिड, फोर्थ, और ये अमीनो एसिड आपस में जुड़कर प्रोटीन का निर्माण करते हैं। यानी जो प्रोटीन का जो निर्माण होता है वो एमिनो एसिड की एक एक यूनिट जब आपस में मिलती है तो उसके बाद में प्रोटीन का निर्माण होता है। और प्रोटीन के बारे में हम जानते हैं कि हमारे शरीर में ये महत्वपूर्ण कार्य करती है। प्रोटीन सामान्यतः चार प्रकार की होती है। इनकी स्ट्रक्चरल बेसिस पे, इनकी संरचना के आधार पर प्रोटीन को हम प्राइमरी प्रोटीन्स के नाम से जानते हैं, सेकेंडरी प्रोटीन होती है, टर्सरी प्रोटीन होती है, क्वाटरनरी प्रोटीन्स होती है।
प्राइमरी प्रोटीन वो होती है जिसमें एमिनो एसिड आपस में एक लीनियर फॉर्म में, एक लीनियर फॉर्म में आपस में जुड़े हुए रहते हैं, तो वो प्रोटीन की प्राइमरी स्ट्रक्चर बनाती हैं। अगर प्राइमरी स्ट्रक्चर में आपस में फोल्डिंग हो जाए या सीट्स का निर्माण हो जाए, यानी हेलिक्स अगर सीट और सीट का निर्माण होता है तो वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर का निर्माण करते हैं। यानी सेकेंडरी स्ट्रक्चर में कुछ बॉन्ड बने बने हुए होते हैं जो कि प्राइमरी स्ट्रक्चर के आपस में बॉन्ड के फॉर्मेशन से सेकेंडरी स्ट्रक्चर का निर्माण होता है। नेक्स्ट जो है वो है टर्सरी स्ट्रक्चर। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में और फोल्डिंग होने से और डाइसल्फाइड बॉन्ड बनने से टर्सरी स्ट्रक्चर का निर्माण होता है, जो कि इसकी थ्री डी स्ट्रक्चर होती है प्रोटीन की। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मायोग्लोबिन जो प्रोटीन है, जो मसल्स में पाई जाती है, वो एक टर्सरी प्रोटीन का उदाहरण है। ऐसे ही क्वार्टनरी जो प्रोटीन है, अगर टर्सरी जो प्रोटीन है इनकी एक एक यूनिट आपस में जब मिलकर कोई स्ट्रक्चर बनाती है तो उसको हम कहते हैं क्वार्टनरी स्ट्रक्चर, यानी चतुर्थ संरचना है प्रोटीन की। जैसे कि हीमोग्लोबिन जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है हमारे शरीर में। तो ये बात हुई प्रोटीन्स के बारे में। तो बेसिकली हम जो जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं वो एमिनो एसिड के metabolism के बारे में। तो हमें प्रोटीन को भी जानना जरूरी है क्योंकि एमिनो एसिड के द्वारा प्रोटीन का निर्माण होता है और प्रोटीन के डिग्रेडेशन से एमिनो एसिड का निर्माण होता है। तो समझते हैं सबसे पहले सबसे पहले हम इसमें प्रोटीन्स के बारे में समझते हैं। Protein proteins are most abundant organic compound of the body. हमारे शरीर में जो ऑर्गेनिक कंपाउंड में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। Proteins are nitrogen containing macromolecules. Protein क्या है? नाइट्रोजन कंटेनिंग मैक्रोमोलिक्यूल्स है। कैसे हुआ? पहले तो हम इसकी स्ट्रक्चर को देखते हैं। इसको एक एमिनो एसिड को मैं बनाता हूँ। ये कार्बोक्सिल ग्रुप है, यहाँ कोई भी जो साइड चेन जुड़ सकता है, और ये है एमिनो ग्रुप। तो इसमें जो नाइट्रोजन कंटेंट जो पाया जा रहा है, यानी ये प्रोटीन के पास में नाइट्रोजन कंटेनिंग है। और मैक्रोमोलिक्यूल क्यों है? क्योंकि जैसे ये एक एमिनो एसिड हो गया, ऐसे ही एक और एमिनो एसिड जुड़ेगा, इसके पास में और एमिनो एसिड जुड़ेगा, ऐसे करते करते एमिनो एसिड की चेन आपस में जुड़ती है, तो ये मैक्रोमोलिक्यूल्स का निर्माण कर लेते हैं। तो proteins are nitrogen containing macromolecules consisting of repeating unit of amino acid, यानी ये एमिनो एसिड की रिपीटिंग यूनिट से पुनरावर्ती के बार बार एमिनो एसिड के आपस में जो इकाइयाँ जुड़ती है उसके फलस्वरूप प्रोटीन का निर्माण होता है। अब ये प्रोटीन कई प्रकार की हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर हम इसको दो प्रकार से डिवाइड कर रहे हैं। Proteins are perform static.
जिसको इनके कार्य के आधार पर ये स्टैटिक टाइप की हो सकती है और दूसरा जो प्रकार है वो डायनेमिक प्रकार की हो सकती है। स्टैटिक जो प्रोटीन्स होती है वो स्ट्रक्चर का निर्माण करती है, यानी बॉडी की संरचना का बना, बनाने का काम कर रही है, जैसे कि हमारी मांसपेशियां हैं। डायनेमिक में एंजाइम्स का निर्माण करना, हार्मोन्स का निर्माण करना, क्लोटिंग फैक्टर्स का निर्माण करना और रिसेप्टर्स का निर्माण करना, ये प्रोटीन्स के डायनेमिक फंक्शंस हैं। रिसेप्टर्स का मतलब सेल के बाहर की तरफ जो मेम्ब्रेन है उस पर प्रोटीन से बनी हुई कुछ सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं जो रिसेप्टर की तरह कार्य करते हैं। अब प्रोटीन्स चूंकि बना हुआ होता है एमिनो एसिड से, और एमिनो एसिड में एक कार्बोक्सिल ग्रुप होता है और एक एमिनो ग्रुप होता है, तो ये दोनों ही ग्रुप हमें ध्यान में रखना है। इनके आधार पर प्रोटीन्स जो होती है उसका निर्धारण भी होता है। अब nature of proteins are depend, जो प्रोटीन का जो नेचर होगा वो किस पर डिपेंड करेगा, वो किस पर आप समझ गए होंगे कि ये क्योंकि प्रोटीन बना हुआ होता है एमिनो एसिड पर, तो ये पूरी तरह से डिपेंड होता है एमिनो एसिड पर। यानी nature of proteins are depends upon quantity of amino acid, यानी एमिनो एसिड की क्वांटिटी कितनी होगी उस पर प्रोटीन का नेचर डिपेंड करेगा कि यानी प्रोटीन किस प्रकार की होगी। Quality of amino acid, amino acid की क्वालिटी कैसी होगी इस पर डिपेंड करेगा कि प्रोटीन वह किस प्रकार की होगी। And sequence of amino acid, और एमिनो एसिड का सीक्वेंस किस प्रकार से होगा इसके आधार पर प्रोटीन का निर्धारण होता है। Ten amino acid can be synthesize by the body. दस अमीनो एसिड, हम जानते हैं कि हमारी बॉडी में ट्वेंटी अमाइनो एसिड, बीस अमीनो एसिड पाए जाते हैं। उनमें से ten amino acid can be synthesize by the body, वो हमारे शरीर में सिंथेसाइज हो जाते हैं, हमारे शरीर के द्वारा उनको बना लिया जाता है दस अमीनो एसिड को। अब अगर हमारे शरीर किसी चीज़ को बना रहा है तो वो उसको हम नॉन इसेंशियल की कैटेगरी में रखते हैं, उनको हम कहते हैं non essential amino acid. Amino acid जो दो टाइप हैं, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल, इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो में भी जा सकते हैं, biochemistry के प्रीवियस वीडियो में जो आपको चैनल्स में मिल जाएगा। अब है टेन अमीनो एसिड हो गए, वो नॉन इसेंशियल हो गए, while the rest of have to be provided in the diet. लेकिन जो बचे हुए जो दस अमीनो एसिड हैं वो हमें अपनी डाइट से, हमारे जो खाना होता है उससे हमें लेना पड़ता है। सो इसेंशियल अमाइनो एसिड, ये जो दस जो बचे हुए होते हैं जिनको हमें फूड से लेना होता है उनको हम इसेंशियल अमाइनो एसिड कहते हैं, क्योंकि उनको भोजन के साथ में लेना कंपलसरी होता है। और नॉन इसेंशियल वो हो गए क्योंकि वो हमारी बॉडी में पहले से सिंथेसिस हो रहे हैं।
There is no storage form of amino acid. यहाँ आपको ये बात ध्यान रखनी है, आप अगर कोई कंपटीशन एग्जाम भी देते हैं उसके लिए भी महत्वपूर्ण बात है ये कि जो अमीनो एसिड होता है उसका कोई स्टोरेज फॉर्म नहीं होता है। There is no storage form of amino acid as is the case of carbohydrates. जैसे कार्बोहाइड्रेट्स में ग्लाइकोजन स्टोरेज हो जाता है, यानी जो, अ, कार्बोहाइड्रेट्स है वो ग्लाइकोजन के रूप में स्टोरेज हो जाता है। ऐसे ही लिपिड्स का भी स्टोरेज हो जाता है, वो भी ट्राइग्लिसरॉल्स के फॉर्म में स्टोरेज हो जाता है। लेकिन अमीनो एसिड का ऐसा किसी प्रकार का कोई स्टोरेज फॉर्म नहीं पाया जाता है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। अब the excess intake of amino acid are metabolised. अगर हम खाने में ज़्यादा मात्रा में अमीनो एसिड लेते हैं तो क्या होता है, कम लेते हैं तो हो सकता है कि प्रोटीन डिसऑर्डर हो सकते हैं, और अगर अधिक लें तो क्या होगा, are metabolise oxidise to provide energy. जो एमिनो एसिड है उनका ऑक्सीडेशन हो जाएगा और उससे हमें एनर्जी मिलेगी। या हो सकता है कन्वर्टेड टू glucose, उसको एमिनो एसिड को glucose में कन्वर्ट किया जा सकता है, जिसको हम ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। इस टर्मिनोलॉजी के बारे में आप जानते होंगे, ग्लूकोनियोजेनेसिस यानी glucose का निर्माण जो कि नॉन कार्बोहाइड्रेट से अगर होता है तो हम उसको ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। यहाँ पर glucose का जो निर्माण होगा वो एमिनो एसिड से होगा, सो इस प्रोसेस को हम ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। यानी अगर एक्सेस मात्रा में हम अमीनो एसिड लेते हैं तो वो glucose में कन्वर्ट हो सकता है या fat में भी वो कन्वर्ट हो सकता है। The amino groups are lost as urea. अब अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर में हमने जाना कि इसमें एक ग्रुप होता है कार्बोक्सिल एंड होता है और जो दूसरा एंड होता है उसमें एमिनो ग्रुप होता है। अब ये जो एमिनो ग्रुप है वो कहाँ काम में आएगा, इसका ये बाकी जो पोर्शन है वो हो सकता है कि वो glucose बनाने में काम में आ जाए, fat बनाने में काम में आ जाए, लेकिन जो एमिनो ग्रुप है वो एक्चुअली यूरिया बनाने में काम में आ जाता है, या कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जिनमें यूरिया बनाने में भी ये काम में आता है। यानी एमिनो जो एसिड है उसका एमिनो ग्रुप यूरिया बनाने के काम में आता है। अब हम समझते हैं अमीनो एसिड के metabolism को, Metabolism of Amino Acids. इसमें हम इसको हम डिवाइड करते हैं। Metabolism of amino acid are divided into two types. इसको हम दो प्रकार से डिवाइड करते हैं। एक होगा एमिनो एसिड catabolism, catabolism हो रहा है, और दूसरा जो है amino acid anabolism, amino acid का एनाबॉलिज्म इसको कहते हैं। अब यहाँ पर आप एक बात ध्यान रखेंगे, हम बात कर रहे हैं metabolism of amino acid. अगर हम इसको यूँ कहें कि metabolism ऑफ प्रोटीन्स, तो ये लगभग सिमिलर वर्ड है, सिमिलर बातें हैं, क्योंकि अमीनो एसिड का जो metabolism होगा वही प्रोटीन का होगा। प्रोटीन का metabolism नहीं पढ़कर हम अमीनो एसिड का metabolism पढ़ते हैं, क्योंकि जो प्रोटीन है उनका निर्माण अमीनो एसिड के द्वारा ही होता है, इसलिए हम अमीनो एसिड पर फोकस रखते हैं। इसको हम सामान्य रूप से आप metabolism ऑफ प्रोटीन भी कह सकते हैं। सो, हमने metabolism of amino acid को दो प्रकार से डिवाइड किया। एक है catabolism, जिसमें क्या होगा, इसमें टू reactions अकर, इसमें दो रिएक्शन होती है, दो अभिक्रियाएं होती है। कौन कौन सी? फर्स्ट है deamination, यानी deamination की प्रक्रिया हो रही है, और दूसरी है transamination. ये जो दो प्रक्रिया है उसमें कुछ ना कुछ पदार्थों का डिग्रेडेशन होता है। लेकिन एक तीसरी प्रक्रिया और है जिसको आप ध्यान में रखेंगे, ये थोड़ा सा इनसे catabolism से अलग है। इसमें डीकार्बोक्सिलेशन होता है अमीनो एसिड का और कुछ दूसरा पदार्थ बनता है, वो देखेंगे हम। यानी आप catabolism को सिंपली दो प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं, आप चाहें तो तीसरा भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो मैकेनिज्म होती है वो अलग प्रकार की होती है, क्योंकि इसमें डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम पार्टिसिपेट करता है। सो, सबसे पहले हम देखें deamination. Deamination में रिमूवल ऑफ एमिनो ग्रुप, इसमें नाम से पता चल रहा है डी यानी हटना, डिलीट होना, एमिनेशन amine ग्रुप, यानी इसमें जो हमारा ये एक अमीनो एसिड दिखाया गया है, ये कार्बोक्सिल ग्रुप है और ये एमिनो ग्रुप है। इसमें इस अमीनो एसिड से ये एमिनो ग्रुप रिलीज हो जाता है, हट जाता है, यानी रिमूवल ऑफ एमिनो ग्रुप किसमें, deamination में। इसमें क्या होता है, formation of ammonia and fatty acid in the reaction of deamination. Deamination की प्रक्रिया में चूंकि अमीनो एसिड निकल रहा है, सो ये किस फॉर्म में निकलेगा, अमोनिया की फॉर्म में निकलेगा, और जो रिमेनिंग है वो फैटी एसिड का निर्माण करता है, जिसको हम सामान्यतः ketoacids भी कहते हैं। यानी कीटो एसिड यहाँ पर बन रहे हैं जो एक प्रकार के फैटी एसिड्स होते हैं। दूसरी जो अभिक्रिया है catabolism की वो है transamination. इसमें भी आपको समझ में आ रहा होगा कि transamination जो amine ग्रुप है उसको एक अमीनो एसिड से दूसरे अमीनो एसिड पर ट्रांसफर किया जाता है, यानी एक अमीनो एसिड होगा उसको दूसरे अमीनो एसिड पर ट्रांसफर किया जाता है। उसमें कौन सा भाग, जो उसका amine भाग होगा उसको ट्रांसफर किया जाता है। यानी इसमें क्या होगा, formation of fatty acid and a new amino acid. इसमें एक तो फैटी एसिड का निर्माण होगा, साथ ही साथ एक नए अमीनो एसिड का भी निर्माण होता है। तीसरी जो प्रक्रिया है जिसको हम डीकार्बोक्सिलेशन कह रहे हैं, इसमें फॉर्मेशन ऑफ बायोजेनिक एमाइंस का फॉर्मेशन होता है। इस प्रक्रिया को भी हम देखेंगे।
दूसरा जो metabolism का टाइप है उसको हम एनाबॉलिज्म कहते हैं। एना का मतलब किसी चीज़ का फॉर्मेशन होना, जुड़ना, बनना। Amino acid are converted into protein और प्रोटीन्स। जो एमिनो एसिड होते हैं वो आपस में जब जुड़ते हैं, उनमें एनाबॉलिक जब प्रक्रिया होती है तो वो प्रोटीन का निर्माण करते हैं। ये बात हुई metabolism के दो प्रकार, catabolism और एनाबॉलिज्म के बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो एमिनो एसिड है उसमें दो महत्वपूर्ण ग्रुप हैं। कौन-कौन से? एक तो है कार्बोक्सिल ग्रुप और जो दूसरा ग्रुप है वो है एमिनो ग्रुप। अब इनका फ्यूचर क्या होगा, यानी metabolism में क्या बनेगा, उसको समझें। उससे पहले हम इसको समझते हैं। The amino group of the amino acid is utilise for the formation of urea. ये जो एमिनो ग्रुप है इसको यानी इसके द्वारा यूरिया का निर्माण किया जाता है। फाइनली इसके द्वारा यूरिया का प्रोडक्शन होता है। हालांकि इससे पहले अमोनिया बनता है और अमोनिया से बाद में जाकर यूरिया बनता है। यूरिया का फॉर्मूला आप जानते हैं, ये यूरिया है। तो यूरिया का जो निर्माण होता है वो अमोनिया से होता है और अमोनिया का जो निर्माण होता है वो एमिनो ग्रुप से होता है। Which is, जो यूरिया है, which is an excretory end product of protein metabolism. जो यूरिया है वो एक Protein Metabolism का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, उत्सर्जी पदार्थ होता है। या आप सिंपली शब्दों में ये कहें कि प्रोटीन के metabolism के फलस्वरूप जो एक्सक्रीटरी पदार्थ बनता है वो होता है यूरिया। ऐसे ही जो रिमेनिंग ग्रुप है, यानी the carbon skeleton of amino acid is first converted to keto acid. जो ये कार्बोक्सिल ग्रुप है वो keto एसिड में बदल जाता है बाय transamination. transamination के द्वारा ये कार्बोक्सिल ग्रुप है या रिमेनिंग जो इसका जो भाग बचा हुआ है वो keto एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम समझते हैं इसके metabolism में जो keto एसिड जो बन रहे हैं उनका fat क्या होगा। keto एसिड का मतलब समझ में आ गया होगा आपको। जो ये जो कार्बोक्सिल ग्रुप है, जो सी डब्ल्यू एच ग्रुप है, और इसमें जब हमने एमिनो एसिड में से हमने जब अमीनो ग्रुप को निकाल दिया, इसके बाद में जो रिमेनिंग है उससे जो keto एसिड बन रहा है उसका हमारे शरीर में एक कोशिका में उसका भविष्य क्या होगा उसको हम समझते हैं। उसका भविष्य क्या हो सकता है? Keto acid utilize to generate energy. Keto acid को एनर्जी बनाने में भी प्रयोग कर सकते हैं। कैसे? जो TCA cycle होता है, ट्राई कार्बोक्सिल एसिडिक साइकिल जो होता है, Krebs cycle होता है, उसमें keto एसिड से एनर्जी बनाई जाती है। Use for synthesis of glucose, keto acid से glucose का निर्माण किया जा सकता है, जिसको हम ग्लूकोनियोजेनेसिस कहेंगे, क्योंकि कीटो एसिड का निर्माण कहाँ से हुआ? वो एमिनो एसिड से हुआ। एमिनो एसिड से वो नॉन कार्बोहाइड्रेट्स है, और नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स से जब glucose का निर्माण होता है तो उस प्रक्रिया को हम ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। तो कीटो एसिड का फ्यूचर्स वो glucose बना सकता है। नेक्स्ट जो है diverted for formation of fat और ketone बॉडीज। इसके अलावा वो fat का निर्माण कर सकता है और ketone बॉडीज का निर्माण कर सकता है। नेक्स्ट है involved in the production of non essential amino acid. इसके अलावा ये नॉन इसेंशियल Amino Acids को भी बना सकता है, और वो कैसे बनाएगा? वो transamination की प्रक्रिया के द्वारा बनाएगा। ये अभी आगे रिएक्शन से हम समझेंगे कि ये किस प्रकार से इसेंशियल अमाइनो एसिड को, नॉन इसेंशियल Amino एसिड को बना सकता है। यहाँ पर एक चार्ट दिखाया, दिखाया गया है। ये चार्ट जो अमीनो एसिड का जो metabolism है इसका सबसे बेस्ट है, इसको आपको ध्यान में रखना ही है, जो सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहले जो अमीनो एसिड है वो कहाँ से आएंगे? वो हमने जो प्रोटीन खाया है, जो डाइट में हमने जो प्रोटीन लिया है वहाँ से आएगा। इसके अलावा हमारी बॉडी में जो पहले से प्रोटीन है उससे आएगा। प्रोटीन का फाइनली जो प्रोडक्ट है वो अमीनो एसिड होता है, तो अमीनो एसिड आ गए। अमीनो एसिड हो सकता है, इनका भविष्य ये हो सकता है कि ये प्रोटीन का निर्माण करे, यानी ये एनाबॉलिज्म प्रक्रिया को कर सकते हैं, या सिंथेसिस ऑफ एन कंपाउंड्स और नाइट्रोजन से सोर्सेज जो भी कंपाउंड है उनका निर्माण भी कर सकते हैं। इसके अलावा transamination के द्वारा, एमिनो एसिड के transamination के द्वारा कीटो एसिड का निर्माण कर सकते हैं, जो हमने देखा ही है यहाँ पर कि ये एमिनो एसिड से transamination की रिएक्शन के द्वारा कीटो एसिड का निर्माण कर रहे हैं। और कीटो एसिड एनर्जी जनरेट करने में, glucose बनाने में, fat बनाने में और नॉन इसेंशियल Amino एसिड को बनाने में योगदान देते हैं। लेकिन अब यहाँ पर transamination में हम ये बात ध्यान रखेंगे, जो ये अमीनो एसिड है उसका एमिनो ग्रुप अल्फा कीटोग्लूटरेट को जाता है, जो कि बाद में जाकर इसको ग्लूटामेट में बदल देता है, और जो कूट-, कीटोग्लूटरेट है वो कीटो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। यही transamination है, समझेंगे इसको। ग्लूटामेट का आगे deamination होने से अमोनिया निकलता है, अमोनिया का आगे जाकर यूरिया में कन्वर्जन हो जाता है। अब हम इन reactions को समझते हैं। अमीनो एसिड की सबसे पहले हम catabolism reactions को समझते हैं, जिसमें deamination है। Deamination क्या हुआ, यानी जो अमीनो एसिड है उसमें से एमिनो ग्रुप हटेगा। देखेंगे, in this process amino groups are remove from amino acid. जो एमिनो ग्रुप है वो एमिनो एसिड से हटा दिए जाते हैं, जिससे क्या होगा, resulting in the formation of corresponding keto acids and ammonia, जिससे उसके समान कार्बन वाले नंबर के keto एसिड का निर्माण होता है और अमोनिया का निर्माण होता है। अमोनिया का निर्माण कैसे हो गया? क्योंकि उसमें से हम deamination कर रहे हैं, amine ग्रुप को निकाल रहे हैं। amine ग्रुप फाइनली अमोनिया में बदलेगा और अमोनिया का बाद में यूरिया में कन्वर्जन होगा। ये डिपेंड करेगा कि कौन से ऑर्गेनिज्म की बात हो रही है, कौन से जीव की बात हो रही है। मनुष्य के संदर्भ में अमोनिया क्योंकि बहुत ही टॉक्सिक होता है, वो तुरंत ही यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन जो एक्वेटिक एनिमल होते हैं उनमें ये अमोनिया में ही रहता है, जो कि एक एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट के रूप में बॉडी से बाहर कर दिया जाता है। Deamination की जो प्रक्रिया है वो दो प्रकार से होती है, यानी deamination process by the two types. एक हो गया ऑक्सीडेटिव deamination और दूसरा है हाइड्रोलाइटिक deamination. सबसे पहले जो है ऑक्सीडेटिव deamination, आपको थोड़ा सा ये biochemistry वाला पार्ट थोड़ा सा हार्ड लग सकता है, लेकिन है बहुत ईजी। आप जब इसको समझेंगे तो बहुत ईजी लगेगा, जब आप इससे डरते रहेंगे तो आपको टफ भी लगेगा। तो आपको डरना नहीं है, बहुत आसानी से आपको ये प्रक्रिया समझनी है। ऑक्सीडेटिव deamination क्या होता है? Deamination प्रक्रिया तो वही होगी, एमिनो ग्रुप निकलेगा। In oxidation oxidative deamination amino groups are remove from amino acid. Amino acid से क्या हो रहा है, एमिनो ग्रुप निकल रहा है, जिससे क्या हुआ, resulting in the formation of corresponding keto acid and ammonia, जिससे कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी उस समान कार्बन वाले keto एसिड का निर्माण होगा और अमोनिया का निर्माण होगा। एग्जाम्पल के थ्रू भी आप इसको समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एमिनो एसिड है, एक एमिनो एसिड है, यहाँ आर ग्रुप का बताया गया है, इसका मतलब यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, कोई सा भी अमीनो एसिड हो सकता है, ग्लाइसिन हो सकता है, वेलिन हो सकता है, जो भी होगा। यहाँ पर एंजाइम है एमिनो एसिड ऑक्सीडेज, ऑक्सीडेज तभी तो ऑक्सीडेशन होगा, हाइड्रोजन बाहर निकलेगा। सो अब यहाँ पर ये बनेगा इम्यूनो एसिड्स, इम्यूनो एसिड का और आगे ऑक्सीडेशन होगा, सो ये बनेगा ketoacids. तो हमने यहाँ पर अमोनिया निकाला एक प्रोडक्ट, और दूसरा जो प्रोडक्ट है वो ketoacids हैं। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई कार्बन यहाँ से रिलीज नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ एमिनो ग्रुप रिलीज हो रहा है। दूसरी जो प्रक्रिया है वो है hydrolytic deaminase. In hydrolytic deaminase water react with the amino groups. इसमें जो पानी होगा वो एमिनो ग्रुप से रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, वही चीज़ें बनाएगा जो पहले बना रहा था। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाटर मॉलिक्यूल है, एंजाइम होगा ग्लूटामेट डिहाइड्रोजनेज, क्योंकि ये ग्लूटामेट है तो यहाँ पर हाइड्रोजन बाहर निकलेगा, अमोनिया बाहर निकला एक प्रोडक्ट और दूसरा इसके इक्विवेलेंट जितने भी कार्बन होंगे उसके इक्विवेलेंट अल्फा कीटोग्लूटरिक एसिड का निर्माण हो जाता है। यहाँ पर डिहाइड्रेशन होता है, हाइड्रोलाइटिक हो रहा है, इसलिए इसको हाइड्रोलाइटिक deamination कह रहे हैं। तो ये दो प्रक्रिया हो गई जिसमें आपको समझ में आया कि एक अमीनो एसिड से अमोनिया बाहर निकल रहा है और एक कीटो एसिड का निर्माण हो रहा है। दूसरी जो प्रक्रिया है जिसको हम transamination कहते हैं, उसको हम समझते हैं। देखो, शब्द हमेशा आपको सब चीज़ बता देता है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। transamination, इसमें एमिनो ग्रुप एक से एक अमीनो एसिड से निकलकर दूसरे किसी keto से जुड़कर अमीनो एसिड का निर्माण करेगा। कैसे करेगा समझते हैं। Transfer of an amino group from an amino acid to a keto acid is known as transamination. यानी जो अमीनो ग्रुप है वो एक कीटो एसिड पर ट्रांसफ़र हो जाएगा, एक कीटो एसिड पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। This process involves the interconversion of a pair of amino acid and a pair of keto acids. इसमें जो इंटरकन्वर्जन यानी जो आदान प्रदान जो हो रहा है वो दो अमीनो एसिड और दो ketone कीटो एसिड हैं, उनके बीच में ये reactions होती है। यानी इसके लिए दो कीटो एसिड होते हैं और दो अमीनो एसिड्स होते हैं, इनमें इंटरकन्वर्जन होता है। कैटलाइज बाय ए ट्रांसएमिनेजेस, जो ये एंजाइम है ट्रांसएमिनेज, इसके द्वारा, जिसको वर्तमान में एमिनो ट्रांसफरेज के नाम से जानते हैं, ये एंजाइम्स का ग्रुप होता है जिसके द्वारा ये रिएक्शन संपादित होती है। पहले हम रिएक्शन को देख लेते हैं, फिर इसके बाद में बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये कीटो एसिड है, ये अमीनो एसिड है, ये कीटो एसिड है और ये अमीनो एसिड है। अब सबसे पहले ये जो कीटो एसिड है, इसके बाद में ये ketone जो ग्रुप है, ये कीटो एसिड है, ये रिएक्शन करेगा, यानी ये जो रिएक्शन करके इसमें से ये जो भाग है ये यहाँ से हट जाएगा, जिसको हम कहेंगे अभी देखेंगे, ये यहाँ से हटकर जो ऊपर वाला जो अमीनो एसिड है, जिसको, जिसके पास में ये एमिनो ग्रुप है, ये हटकर इसके पास में चला जाएगा। ये जो है एमिनो ग्रुप इसके पास में चला जाएगा और जो ये इसका ग्रुप है ये इसके पास में चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा, इससे तो ये ketone एसिड फर्स्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा और इसके द्वारा इस एमिनो एसिड सेकंड का निर्माण हो जाता है।
फिर से हम इसको देखते हैं। ये एक कीटो एसिड है। इस कीटो एसिड ने अपना ketone ग्रुप दूसरे एमिनो एसिड को दिया और ये एमिनो एसिड है, इसने अपना अमीनो ग्रुप ketone को दिया, तो इस एमिनो एसिड से तो कीटो एसिड का निर्माण हुआ और इस कीटो एसिड से एमिनो एसिड का निर्माण हो जाता है। तो एक keto से ketone ग्रुप एक से ट्रांसफ़र होकर दूसरे एमिनो एसिड पर जा रहा है और दूसरे एमिनो एसिड से जो अमीनो ग्रुप है वो किसी और पे, जो ketone ग्रुप है उस पर शिफ्ट हो रहा है। ये है transamination की रिएक्शन। जैसे कि यहाँ उदाहरण से हम समझ सकते हैं, ग्लूटामेट के पास में अमीनो ग्रुप है। इस ग्लूटामेट का कन्वर्जन जो होगा वो अल्फा कीटोग्लूटरेट में होगा, यानी इसका ये एमिनो ग्रुप है वो यहाँ से हट जाएगा और ये keto को ग्रुप है ये भी यहाँ से हट जाएगा। तो keto ग्रुप को जोड़ लेता है पायरिडॉक्सिल फॉस्फेट और एमिनो जो ग्रुप है वो जोड़ लेता है पायरिडॉक्सामाइन फॉस्फेट, जो कि एक एंजाइम्स हैं। यानी इस कोएंजाइम के साथ में ये ग्रुप जुड़ जाते हैं और इनको जिस पे ट्रांसफ़र करना होता है, जिस एमिनो एसिड पे ट्रांसफ़र करना होता है, उन ग्रुप्स को ये ट्रांसफ़र कर देते हैं। जैसे कि ये एमिनो ग्रुप यहाँ pyruvate वाले मॉलिक्यूल्स पे ट्रांसफ़र होकर एलानिन बनाता है और अगर एलानिन के ऊपर एमिनो ग्रुप को हटाकर keto ग्रुप जोड़ देते हैं तो वो pyruvate में कन्वर्ट हो जाता है। तो एक एमिनो एसिड दूसरे एमिनो एसिड में कन्वर्ट करने के लिए ये योगदान करते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, the transfer of an amino group from an amino acid to keto acid. एक जो अमीनो ग्रुप है वो कीटो एसिड पे ट्रांसफर हो रहा है, जिससे कि ये रिएक्शन transamination कहलाती है। All transaminase require pyridoxal phosphate. जो ये ट्रांसएमिनेजेज जो एंजाइम है या एमिनो ट्रांसफरेज एंजाइम है, ये एक्चुअली एक सिंगल एंजाइम नहीं होता है, एंजाइमों का कॉम्प्लेक्स होता है। इसके साथ में एक को एंजाइम काम करता है जो कि है पायरिडॉक्सल फॉस्फेट। शॉर्ट में इसको पीएलपी कहते हैं, पायरिडॉक्सल फॉस्फेट। ये क्या है, को एंजाइम की तरह काम करता है and derive from vitamin B six. ये विटामिन बी सिक्स का डेरिवेटिव होता है और ये को एंजाइम की तरह कार्य करता है। Transamination is very important for redistribution of amino groups. ये जो transamination की जो रिएक्शन है वो एमिनो ग्रुप का रीडिस्ट्रीब्यूशन करने में योगदान देती है, महत्वपूर्ण रोल होता है इसका। And production of non essential amino acid, और जो नॉन इसेंशियल अमाइनो एसिड हैं उनके निर्माण में भी ये योगदान देते हैं, क्योंकि एक एमिनो एसिड दूसरे एमिनो एसिड में कन्वर्ट होता है।
It involves both catabolism and anabolism of amino acid. आप इस transamination रिएक्शन को दोनों कैटेगरी में रख सकते हैं, लेकिन इसका संदर्भ ये होना चाहिए कि प्रोडक्ट क्या बन रहा है। जैसे कि यहाँ पर transamination के द्वारा क्या बन रहा है, दूसरे प्रकार का अमीनो एसिड बन रहा है, लेकिन जो ओरिजिनल अमीनो एसिड है वो तो ब्रेक डाउन हो रहा है। तो ये एक तरह से catabolism प्रोसेस भी है और एक एनाबॉलिज्म यानी सिंथेसिस प्रोसेस भी है। All amino acid except lysine, threonine, proline, hydroxyproline participate in transamination. जितने भी अमीनो एसिड हैं वो सभी पार्टिसिपेट करते हैं transamination रिएक्शन में, लेकिन लाइसिन, थ्रियोनिन, प्रोलिन और हाइड्रोक्सीप्रोलिन की स्ट्रक्चर में कुछ ऐसे बदलाव होते हैं जिसके कारण ये transamination रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं transamination की प्रक्रिया के द्वारा कुछ इंटरकन्वर्जन हो रहे हैं अमीनो एसिड का। यानी हम जो कह रहे हैं ना कि एक अमीनो एसिड दूसरे अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, तो उनके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि एलानिन एक अमीनो एसिड है और एक अल्फा ग्लूटारेट जो अल्फा कीटो ग्लूटारेट जो एक कीटो एसिड है, उनका आपस में कैसे प्रकार से कन्वर्ट होगा। एलानिन कन्वर्ट हो जाता है pyruvate में, और जो अल्फा कीटो ग्लूटारेट में इसका keto ग्रुप हटकर, ये जो keto ग्रुप है ये हटकर यहाँ ये बन जाता है ग्लूटामेट। यानी एलानिन अल्फा कीटो ग्लूटारेट जब आपस में रिएक्शन करते हैं, ग्लूटामेट pyruvate इसमें ट्रांसएमिनेज इसमें मदद करता है तो pyruvate बनता है और ग्लूटामेट बनता है। यानी एलानिन से क्या बन गया, ग्लूटामेट बन गया। ऐसे ही एस्पार्टेट अल्फा कीटोग्लूटारेट से ऑक्जेलो एसिटिक एसिड और ग्लूटामेट बन गया। यानी एस्पार्टेट से क्या बना है, ग्लूटामेट बन गया। ऐसे ही हमारे पास और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे ग्लूटामिक एसिड है, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड है जो कि एक कीटो एसिड है, इससे अल्फा कीटोग्लूटारेट बन रहा है और एस्पार्टिक एसिड भी बन रहा है। यानी ग्लूटामिक एसिड से एस्पार्टिक एसिड बन रहा है। यानी यहाँ पर इंटरकन्वर्जन हो रहा है अमीनो एसिड का transamination रिएक्शन के द्वारा। अब नेक्स्ट है अमीनो एसिड का catabolism की तीसरी जो प्रक्रिया है उसके बारे में डीकार्बोक्सिलेशन, जो कि हम इसको इस प्रकार से समझते हैं कि डीकार्बोक्सिलेशन यानी जो कार्बोक्सिल ग्रुप है उसको जो अमीनो एसिड है उससे हटाया जाएगा। तो कैसे हटाया जाएगा? Decarboxylation is a chemical reaction that removes of carboxyl group and releases carbon dioxide. जो कार्बोक्सिल ग्रुप है वो कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 के फॉर्म में रिलीज कर दिया जाता है, बाहर कर दिया जाता है। The process of decarboxylation happen by decarboxylase enzyme. जो डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम्स हैं अलग अलग प्रकार के, उनके द्वारा डीकार्बोक्सिलेशन की प्रक्रिया होगी, यानी एक अमीनो एसिड से CO2 हम बाहर निकालेंगे।
The enzyme pyridoxal phosphatase act as coenzymes. इसमें भी पायरिडॉक्सल जो फॉस्फेटेज है वो कोएंजाइम की तरह काम करते हैं। By this process decarboxylation biogenic amine produce, इसमें बायोजेनिक amine प्रोड्यूस होते हैं। ये हमारे पास इस प्रक्रिया के द्वारा अमीनो एसिड के जो catabolism की ये जो डीकार्बोक्सिलेशन प्रक्रिया है, इसके द्वारा कुछ बायोजेनिक amine का निर्माण हो रहा है, जैसे कि गाबा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड, जिसको हम गाबा शॉर्ट में कहते हैं। हिस्टामिन का निर्माण जो होता है वो अमीनो एसिड के डीकार्बो डीकार्बोक्सिलेशन द्वारा होता है। डोपामीन, डोपामीन का निर्माण भी ऐसे ही होता है डीकार्बोक्सिलेशन से। सो आपको ये नाम ध्यान रखना है, GABA, GABA gamma amino butyric acid, ये form by decarboxylation of glutamic acid. Glutamic acid के डीकार्बोक्सिलेशन की प्रक्रिया के द्वारा इसका निर्माण होता है, यानी ग्लूटामिक एसिड के डीकार्बोक्सिलेशन, इसमें CO2 जब बाहर निकलती है तब गाबा का निर्माण होता है, जो एक न्यूरोट्रांसमीटर है। Histidine, sorry histamine form by decarboxylation of histidine, जो हिस्टामिन है इसका निर्माण हिस्टिडीन के डीकार्बोक्सिलेशन द्वारा होता है। Dopamine form by decarboxylation of dopa, dopa के डीकार्बोक्सिलेशन से डोपामीन का निर्माण होता है। डोपा की फुल फॉर्म होती है di hydroxy phenyl ethyl amine, कई बार पूछ लेते हैं इसलिए आप ध्यान रखेंगे। और डोपा का निर्माण अमीनो एसिड के द्वारा होता है। अब हम देखते हैं fate of carbon skeleton. Carbon skeleton का fat क्या होगा? अमीनो ग्रुप का fat तो अमोनिया और अमोनिया के बाद में यूरिया, लेकिन जो कार्बन है इसका स्केलेटन, जो कार्बन जो अमीनो एसिड में जो कार्बन का स्केलेटन है, जो कार्बोक्सिल ग्रुप है, उसका फ्यूचर क्या होगा, वो कहाँ कहाँ पार्टिसिपेट करता है। तो सबसे पहले हम ये जो साइकिल आपको बीच में जो दिखाई दे रहा है ये TCA cycle है, Krebs cycle है। सो TCA cycle में pyruvate प्रवेश करता है, लेकिन जो pyruvate का जो निर्माण हो सकता है वो एलानिन से, सिस्टीन से, ग्लाइसिन से, सेरीन, थ्रियोनिन, ट्रिप्टोफैन, इन अमाइनो एसिड से pyruvate का निर्माण होता है। ये pyruvate का fat हम जानते हैं कि वो एसिटाइल को ए में जा सकता है या एसिटो एसिटाइल को ए में भी बदल सकता है। इसमें जो pyruvate है वो ऑक्जेलो एसिटेट में भी कन्वर्ट होता है और सिट्रेट में भी कन्वर्ट हो सकता है, लेकिन किस रूप में, एसिटाइल को ए बनता है पहले और फिर इसके बाद में सिट्रेट बनता है। तो ये यूँ कहें कि जो Amino Acids हैं ये पार्टिसिपेट करते हैं जो Krebs cycle है उसके इंटरमीडिएट जो कार्बन स्केलेटन है, यानी इनके पास जो ketone ग्रुप है उनको बनाने में, यानी जैसे कि एसिटाइल को ए उसका निर्माण आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन और ट्रिप्टोफैन से होता है। एसिटो एसिटाइल को ए का निर्माण leucine, lysine, phenyl alanine, tryptophan और टायरोसिन इनके द्वारा होता है। ऐसे ही ऑक्जेलो एसिडिक का निर्माण एस्पारेजिन एंड एस्पार्टेट से होता है। फ्यूमेरेट का निर्माण एस्पार्टेट, फिनाइल एलानिन और टायरोसिन के द्वारा होता है। सक्सिनल को ए का निर्माण आइसोल्यूसिन, मिथियोनिन एंड वेलिन के द्वारा होता है। एंड अल्फा कीटोग्लूटरेट का निर्माण arginine, glutamate, glutamine, histidine and proline in amino acid के द्वारा होता है। यहाँ आपको ये सब बातें याद रहें तो बहुत ही अच्छा है, नहीं याद रहे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको ये बताना है कि जो हमारा कार्बन, जो अमीनो एसिड में जो कार्बन है, कार्बोक्सिल ग्रुप है, उसका fat क्या होगा, तो आप इसके माध्यम से कि वो Krebs cycle में अलग अलग कंपोनेंट में अपना योगदान देता है ये बता देंगे तो भी इनफ होगा। तो ये बात हुई कि अमीनो एसिड का जो कार्बन स्केलेटन है उसका फ्यूचर क्या होगा। और इसके अलावा जो अमीनो एसिड का जो एनाबॉलिज्म प्रक्रिया है, जो अमीनो एसिड की जो एनाबॉलिक प्रोसेस है, यानी उसमें एनाबॉलिज्म में क्या होता है, अमीनो एसिड आपस में जुड़कर, जैसे अमीनो एसिड आपस में जुड़कर प्रोटीन का निर्माण करते हैं और प्रोटीन के हमारे बॉडी में कई रोल्स होते हैं। तो इस प्रकार हमें इस वीडियो में जो अमीनो एसिड है उसके metabolism के बारे में जानकारी प्राप्त की। Thank you.